त्रियोदसी तिथी भगवान संकर को समर्पित मानी गई है ऐसे में प्रदोस्वरत के दिन भगवान शंकर वा माता पार्वती की विदिवत पूजा की जाती है सास्त्रों के अनुसार कृष्ण पक्ष वा सुक्ल पक्ष की त्रियोदसी को प्रदोस्वरत रखना चाहिए प्राप्ति के लिए किया जाता है इस व्रत को करने से रोगों से मुक्ति मिलती है और ग्राय दोसों का भी निवारण होता है एवं सांसारिक जीवन के सभी कस्त वापाप आदी से भी मुक्ति मिलती है तो आईए जानते हैं बुद्ध प्रदोस व्रत का सुब मुरत प्रदोस कीती थी प्रदोस पूजा का मुरत मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए आये तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं साल दो हजार तेईस में बुध्ध सुक्ल प्रदोस वुरत 27 सितंबर दो हजार तेईस देन बुधवार को है प्रदोस पूजा का मुरत रहेगा सुबा च्छे बच के कतिस मिनट से रातरी आठ बच के चवर मिनट तक कुल अफधी दो ग़ंटे 24 मिनट के 13 सितंबर को सुबा एक बच के 45 मिनट से त्रियोज़शी तिति की समापती होगी 27 सितंबर 2023 को रातरी 10 बच के 18 मिनट पर। प्रदोस काल का धार्मिक महत्व किसी भी दिन सूरी के सूर्यास्त और रातरी के संदिकाल को प्रदोस काल कहा जाता है जिस प्रदोस काल को भगवान सीव की पूजा के लिए सबसे उत्ता माना गया है उसके बारे में पौरोडिक मानेता है कि इस काल में भगवान शिव ने व और भगवान शिव ने उन्हें इससे जिस दिन मुक्ती दिलाई थी वह त्रियोधसी तिति यानि प्रदोस वाला दिन था। साय काल एक बार फिर सूर्या से पहले इसनान करके प्रदोस काल में भगवान सिव का सोर सो उपचार तरीके से पूजन करें कथा वाचन करना चाहिए इसके पश्या सिव जी की आर्थी प्रसाद वित्रड करने के बाद सबसे अंत में स्वयम प्रसाद ग्रहड करें। के दिन ही पत्नी को लेकर अपने नगर जाएगा उस पुरुस के साससुर ने साले सालियों ने उसको समझाया कि बुद्धवार को पत्नी को विदा करकर ले जाना सुब नहीं होता लेकिन वहापुरुस नहीं माना विवस होकर साससुर को अपने जमाता और पुत्री को भारी म से विदा करना पड़ा पती पतनी बैल गारी में चले जा रहे थी एक नगर से बाहर निकलते ही पतनी को प्यास लगी पती लोटा लेकर पतनी के लिए पानी लेने गया जब वा पानी लेकर लोटा तो उसने देखा उसकी पतनी किसी पराया पुरुस के लाए लोटे से पानी पी कर हस हस कर बात कर रही है वह पराया पुरुस बिल्कुल इसी पुरुस की सकल सूरज जैसा ही था या देखकर वह पुरुस दूसरे अन्य पुरुस से क्रोध में आग बबला होकर लड़ाई करने लगा धीरे धीरे वहां काफी भीर इकटा हो गई इतने में एक सिपाही भी ही मन संकर भगवान की प्रातना करने लगा कि हे भगवान मुझे और मीरी पत्नी को इस मुसीवत से बचा लो मैंने बुद्धवार के दिन अपनी पत्नी को विदा करकर जो अपरात किया है उसके लिए मुझे छमा करो भविसे में मुझसे ऐसी गलती नहीं होगी स्री संकर भगवान उस पुरुस की प्रातना सी त्रवित हो गया और उसी चड़वा अन्य पुरुस कहीं अंतरधान हो गया वा पुरुस अपनी पत्नी के साथ साकुसल अपनी नगर को पहुच गया इसके बास से दोनों पति-पत्नी नियम पूर्वक बुद्धवार प्रदोस्वरत करने लगे बोलू उमापती भगवान शंकर की जै